नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ मोहिनी और अपने चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बाल बढ़ाने वाले तेल बनाने का तरीका बताऊंगी और घर पर ही आप आसानी से इस हेयर ग्रोथ तेल को बना सकती हैं। हमारे बालों के साथ अक्सर ही कुछ ना कुछ दिक्कतें जुड़ी रहती हैं। कभी ये झड़ने लगते हैं, कभी रूखे सूखे दिखते हैं और कभी डैंड्रफ जैसी प्रॉब्लम। तो आज जो यहाँ पर मैं आपको नुस्खा बताऊंगी ये पूरी तरह नेचुरल है और इसे बनाना और आजमाना दोनों ही बहुत आसान है। तो फ्रेंड्स, इस तेल को बनाने के लिए आपको नारियल का तेल और सरसों का तेल इक्वल क्वांटिटी में लेना है और इसके अलावा एलोवेरा, आंवला, कलौंजी, मेथी। तो ऑयल को बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर बर्तन चढ़ाएं और उसमें बराबर मात्रा में नारियल का तेल और सरसों का तेल डालें। इसके बाद दो चम्मच मेथी, कलौंजी और बारीक कटे हुए एलोवेरा के टुकड़े और आंवले के टुकड़े डालें और सभी चीज़ें डालने के बाद 15 मिनट तक इस तेल को यूं ही गैस पर चढ़ा रहने दें और पकाएं और गैस को स्लो रहने दें। और पकने के बाद तेल को पूरी तरह ठंडा होने दें और उसके बाद छान कर आप किसी बर्तन में निकाल लें। तो फ्रेंड्स, वीडियो में अगर आप मेरे साथ अभी तक बने हुए हैं तो इसे जल्दी से लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो फ्रेंड्स, ये हेयर ग्रोथ ऑयल को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आयरन की कढ़ाई ली है। आपके पास जो भी बर्तन हो आप ले सकते हैं। और इसमें मैंने ये एक कलछी जितना नारियल का तेल लिया है और इतना ही मैं इसमें सरसों का तेल डालूंगी। दोनों ऑयल हमें इक्वल क्वांटिटी में लेने हैं। और अब तेल हल्का हल्का गर्म होने लगा है तो मैंने इसमें एक चम्मच कलौंजी डाल दी है और इसके बाद मैं इसमें एक चम्मच जितनी मेथी डालूंगी। और इसके अलावा मैं इसमें अब डालूंगी बारीक कटा हुआ आंवला। ये मैंने एक आंवला बारीक बारीक कट कर लिया था। और मैं इसमें एलोवेरा जो मैंने बारीक बारीक काट ली है वो डालूंगी। और ये सभी चीज़ें डालने के बाद तेल में ना थोड़े झाग आने लगे थे। तो अगर आपके ऑयल में भी कुछ इस तरह से होता है तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसे जैसे ये तेल पकता गया ना तो ये झाग अपने आप ही ख़त्म होने लगे थे। 10-15 मिनट तक मैंने इसको अच्छी तरह पकने दिया और उसके बाद ये तेल कुछ इस तरह की कंडीशन में आ गया है।
और जैसे जैसे पूरी तरह पकने लगा तो बिल्कुल झाग ख़त्म हो गए और इस तरह का हमारे पास तेल ये बन के रेडी हो गया है। और अब मैं इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी और उसके बाद मैं इसे एक छलनी की हेल्प से छान लूँगी। और ये बहुत ही अच्छा ऑयल है, आप इससे अपने बालों की मसाज करें, ये आपके बालों में ज़रूर फ़र्क देगा।
इस तेल को बालों को वॉश करने से दो तीन घंटे पहले लगाएँ और अगर आप लगाकर रख सकते हैं तो पूरी रात इसे अपने बालों में लगा रहने दें। और हल्के हल्के हाथों से बालों की मालिश करें और अगली सुबह शैम्पू कर लें। कुछ ही दिन इस्तेमाल करने के बाद आपको इस तेल का असर दिखाई देना शुरू हो जाएगा। ये तेल बालों को बढ़ाने में तो हेल्प करता ही है, साथ ही बालों को काला, घना और शाइनी भी बनाता है। आप हफ़्ते में दो बार इसे यूज़ करें और दो से तीन महीने तक आपको इसको रेगुलर यूज़ करना है और उसके बाद आप देखेंगे अपने बालों में फ़र्क आपको खुद ही नज़र आएगा। तो फ्रेंड्स, ये होम रेमेडी आपको पसंद आई हो, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और इसी के साथ मैं आपसे लेती हूँ विदा और फिर मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ।